हलो प्रेंट्स, है मैं अपरती, वेलकम एक ट्यूर चैनल, प्लांट्सी स्पेस, आज 14 जून हो चुका है, और जून में तो इस बार बिल्कुल बारिश नहीं हुई है, माई तक तो थोड़ी बारिश हुई भी थी, लेकिन जून में बारिश बिल्कुल नहीं हुई, मौसम मे काफी गर्माहट है, और प्लांट्स की कंडिशन भी बहुत अच्छी नहीं है, क्योंकि गर्मी के मौसम में शाम तक आते आते, पौदे मुर्जाने लगते हैं, कोई सुबह में वाटरिंग करते हैं, तो जो सुबह में पानी देते हैं, पौदो में तो उनके पौदे शाम में में गूम एक जाते हैं और अगली दोपहर तक पौधे मुर्जाने लगते हैं तो काफी परेशानी हो जाती है और आज कल चुटियां चल रही हैं कुछ लोग महमान बनकर भूमने गए हैं और कुछ लोगों के घर महमान आए हुए हैं तो प्लांट्स पे ज़ाद धिया जा रहा है तो अगर आप कहीं बाहर घूमने गए हुए हैं ये जाते हैं तो इस पर तो हमने वीडियो शेयर की हुई है कि कैसे अपने प्लांट्स को ठीक रखें लेकिन अगर आपके यहां महमान आए हुए हैं तो आपने पौधों का ध्यान कैसे रखें। ऐसे में केवल आप एक काम कीजिए। जब आपके यह महमान आय हुए हों और आपके पास समय ना हो, इस में केवल पानी का ही ध्यान रखें। और कोई जजादा ध्यान खानगा प्लांट्स में ज़रूरत नहीं तो उसके लिए आप क्या कीजिए जैसे जो प्लांट्स आपके धूप में रखे हुए हैं उनको ऐसी जगे पर शिफ्ट कर दीजे जहां पर बहुत ज़दा धूप नहीं आती है अब आप सोचेंगे कि कहीं प्लांट्स बेकार तो नहीं हो जाएंगे तो देखिए 10-15 दिन के ऐसे जगे भी शिफ्ट कर सकते हैं जहां कम दूपाती है असे क्या होगा प्लांट्स जलदी जल्दी मुढूट जाएंगे और आपको अपने प्लांट्स में जादा समय देने की जरूरत नहीं होगी, जो प्लांट्स दीवार के पास में रखे हैं, उनको दीवार से थोड़ा सा आगे कर दीजे, क्योंकि जब धूप से दीवार गर्म होती है, तो रेफलेक्ट होकर उसकी जो हीट होती है, वो पौधो को लगती है, उससे भी पौधे पेकार होते हैं, तो दीवार से थोड़ा थोड़ा आगे कर दीजे, और थोड़ी चायधार जगे पर शिप्ट कर सकते हैं, दूसरी बात पानी अगर आपको देना है, जैसे आप नहीं दे पा रहे हैं पौधो पर ध्यान, तो आप किसी भी स समय वाटरिंग कर सकते हैं, अगर पौधे धूप में रखे रहेंगे, तो दोपहर में भी आप वाटरिंग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पौधो पर सीधी धूप पड़ेगी, तो वो सही नहीं है, और अगर आपने प्लांस को थोड़ा शेड में रखा हुआ है, या सेमी शे जाता है, माली जे कहीं जाना पढ़ गया, अचानक घूमने के लिए या कहीं जाना पढ़ गया, वैसे भी तो टाइम नहीं मिल पाता है, तो लॉटकर आकर हमें पानी देना पड़ता है, कभी-कभी दिन भी छिप जाता है, जबकि दिन शिपने के बाद पौधों को पानी नहीं दिया जाता लेकिन कभी-कभी हो जाती है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं तो बहुत से लोग तो गार्णिंग इसलिए भी नहीं करते हैं कि अगर हमें कहीं जाना पड़ जाए या मेहमान हमारे घर आ जाए तो हम पौधों को कैसे ध्यान रखेंगे कोई परिशानी नहीं आ जाती है लगबग चार बजे के आसपास तो जो चाया में रखे हुए पौधे हैं सबसे बहले तो मैं उनमें पानी दे आती हूँ और जो धूप में रखे हुए है तब उसमें पानी नहीं देती हूँ उसके लिए वेट करती हूँ जब दिन ढ़ल जाता है अब जैसे मान ल जो पौधे बचे रह गए थे जिन पर शाम चार बजे तक भी दूप थी तो उनको हमने पानी नहीं दिया था तो लौट कर आकर उन पौधों में पानी दे देते हैं तो इससे काम भी हलका हो जाता है और प्लांट्स भी बेकार नहीं होते हैं तो इस तरह आप भी अपने प पूचिएगा थेंक यू